अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। आगे क्या होने वाला है कि नए अंक में आज बात होगी दुनिया में 2026 से आरंभ होने वाले परमाणु युद्ध पर। जी हां, हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, इसके पीछे दो परमाणु शक्ति संपन्न ऐसे राष्ट्रों के बीच एक संधि का समाप्त होना है और इस संधि के समाप्त होने के बाद संसार पर एक बड़े परमाणु युद्ध का संकट मंडराने लगेगा। तो चलिए आज के एपिसोड के साथ मैं हूं आपके साथ शेखर त्रिपाठी और आरंभ करते हैं हम आज का अपना आगे क्या होने वाला है का आज का लेटेस्ट एपिसोड। आपको ज्ञात होगा कि संसार में परमाणु हथियारों का 90% जखीरा अमेरिका और रूस के पास है। वर्ष 2010 में अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति बराक ओबामा और रूस के तत्कालीन राष्ट्रपति दिमित्री मेदवेदेव ने एक संधि पर हस्ताक्षर किए थे जिसका नाम है न्यू स्टार्ट ट्रीटी। इसमें स्टार्ट का मतलब है new strategic arm reduction treaty. इस संधि के तहत यह निर्धारित कर दिया गया था कि अमेरिका और रूस कितने ही परमाणु हथियार बना सकेंगे ताकि यह संख्या एक नियंत्रण में रहे। इसमें यह भी तय किया गया कि कितनी मिसाइल बिल्कुल तैयार स्थिति में होगी। यह संधि जो है वो 2026 में समाप्त होने वाली है। आइए अब आपको बताते हैं कि वह संधि है क्या, ये आगे बढ़ेगी या फिर समाप्त हो जाएगी और फिर इसका परिणाम क्या होगा। इस संधि के अंतर्गत रूस और अमेरिका अधिकतम 1550 परमाणु मिसाइल, 700 लॉन्ग रेंज मिसाइल और बमर्स बिल्कुल तैयार स्थिति में रख सकते हैं। दोनों ही देश एक दूसरे की न्यूक्लियर साइट के दौरे कर सकते हैं ताकि उन्हें ज्ञात हो कि कोई संधि के नियमों का उल्लंघन तो नहीं कर रहा है। एक वर्ष में इस तरह के 18 दौरे हो सकते हैं। वर्ष 2011 में हुई संधि को 2021 में 5 वर्ष के लिए और आगे बढ़ा दिया गया था। अब यह संधि फरवरी 2026 तक के लिए वैध है, लेकिन रूस और अमेरिका के वर्तमान रुख को देखते हुए ऐसा नहीं लग रहा है कि यह संधि आगे बढ़ेगी। विशेष रूप से रूस ऐसा नहीं चाहता। यदि ऐसा हुआ तो संसार में एक बार पुनः परमाणु हथियारों की होड़ मचने की आशंका है। संधि के अंतर्गत अमेरिका और रूस दोनों को एक दूसरे के साथ परमाणु हथियारों की जानकारी भी आपस में शेयर करनी है और परमाणु साइट के दौरे करने की भी छूट है। लेकिन मार्च 2020 में कोविड महामारी के कारण दोनों देशों के बीच न्यूक्लियर साइट के दौरे रुक गए थे। नवंबर 2022 में साइट के दौरे को दोबारा आरंभ करने के लिए अमेरिका और रूस के बीच मिस्र में एक भेंट तय हुई, लेकिन रूस ने यह भेंट टाल दी और उसके बाद से रूस लगातार टाल मटोल कर रहा है। यूक्रेन से युद्ध के बाद रूस को लगता है कि उसे अपने हथियारों की खेप बढ़ाने की आवश्यकता है।
न्यू स्टार्ट ट्रीटी से इसमें रुकावट आ रही है। उधर अमेरिका इस युद्ध में खुलकर यूक्रेन के साथ है और उसे हथियार भी उपलब्ध करा रहा है। लिहाजा रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर putin ने फरवरी 2023 में ही इस ट्रीटी से स्वयं को अलग करने की घोषणा कर दी थी। यद्यपि कि putin के इस बयान के बाद रूस के विदेश मंत्रालय ने यह स्पष्ट किया कि संधि के अनुसार युद्ध के लिए तैयार परमाणु मिसाइलों और हथियारों की संख्या पर जो पाबंदी है उसे रूस आगे भी मानता रहेगा। अमेरिका का भी रूस पर भरोसा कम होता जा रहा है। वह रूस के परमाणु साइट के दौरे नहीं कर पा रहा है और उसे वर्तमान समय की जानकारी भी प्राप्त नहीं हो पा रही है। कुछ रिपोर्ट में अमेरिकी अधिकारियों ने माना कि रूस नए हथियारों की तैयारी में लगा हो सकता है। वहीं अमेरिकी अधिकारी भी इस तैयारी में है कि यदि संधि आगे नहीं बढ़ती तो वे इस स्थिति में हों कि तुरंत ही नए हथियार तैयार कर सकें और रूस पर यह दबाव बना रहे। अमेरिका का कहना है कि रूस ने सैटेलाइट को तबाह करने वाले कुछ परमाणु हथियार बनाए हैं जिन्हें वह आर्बिट में तैनात करने वाला है। उधर रूस खुलकर इस संधि को समाप्त करने की भी चेतावनी दे चुका है। ऐसे में ये संधि समय के पहले ही अब कमजोर हो गई है और रक्षा विशेषज्ञों का कहना है कि दोनों देश अंदर ही अंदर एक दूसरे के विरुद्ध तैयारी में लगे हैं। द इकोनॉमिस्ट के अनुसार Centre for Arms Control and Non Proliferation के वरिष्ठ नीति निदेशक जॉन एरॉट ने वॉशिंगटन पोस्ट को दिए गए एक साक्षात्कार में बताया कि उनके अनुसार रूस को स्वयं को ट्रीटी से अलग करने का ऐलान करना अमेरिका पर एक दबाव की रणनीति भी हो सकती है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन रूस के विरुद्ध यूक्रेन के साथ खड़े नजर आए हैं। putin बाइडेन को यह दिखाना चाहते हैं कि वो क्या-क्या कर सकते हैं। ब्रिटिश न्यूज़पेपर गार्डियन से एक साक्षात्कार में यूएन में इंस्टीट्यूट फॉर डिसआर्ममेंट रिसर्च के Centre of Arms Control and Strategic Weapon Programme के सीनियर रिसर्चर एंड्री भी इस तरफ संकेत दे चुके हैं। वो कहते हैं कि रूस आगे संधि से अलग हो सकता है। ये तय है कि अमेरिका को लेकर कठोर रवैया वो अख्तियार करता रहेगा। यूक्रेन से युद्ध के दौरान रूस कई बार परमाणु हथियारों के प्रयोग की धमकी भी दे चुका है। इस बीच चीन भी अपने हथियार बढ़ा रहा है। उधर नॉर्थ कोरिया ने अपने परमाणु हथियार ले जाने के लिए इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स यानी आईसीबीएम के टेस्ट यानी कि उसका परीक्षण तेज कर दिया है। हाल में ही नॉर्थ कोरिया ने रूस के साथ एक रक्षा संधि पर भी हस्ताक्षर किया है। नॉर्थ कोरिया ने रूस को तोपखाने के गोले दिए हैं। अमेरिका अनुमान नहीं लगा पा रहा है कि बदले में रूस उसे क्या दे रहा है। अमेरिका को इस बात का भय है कि यह मिसाइल और अन्य वेपन टेक्नोलॉजी हो सकती है। इसी तरह की चिंता ईरान को लेकर भी है, जिसने रूस को ड्रोन और मिसाइलें दी हैं। ईरान ने इसराइल को हाल में ही चेताया था, जिसकी अमेरिका से दोस्ती है। अब ऐसे वातावरण में यदि रूस अमेरिका के बीच की संधि समाप्त होती है तो ये संसार निश्चित तौर पर हथियारों की एक बड़ी होड़ देखने के लिए तैयार रहे और जिसका जो परिणाम होगा वो अनिश्चित है।
अभी संसार में रूस, अमेरिका, चीन, फ्रांस, यूके, भारत, पाकिस्तान, इजराइल और उत्तर कोरिया परमाणु संपन्न देश हैं। शीत युद्ध की हथियारों की दौड़ में 1986 में चरम पर थी, जब सोवियत संघ ने 40,000 और अमेरिका ने 23,000 से अधिक परमाणु हथियार जमा कर लिए थे। लेकिन अब इसकी संख्या घटी है। एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में अभी करीब 13,000 परमाणु हथियार हैं। भारत के पास 150 परमाणु हथियार हैं। युद्ध में परमाणु हथियारों का प्रयोग अब तक एक दो बार ही हुआ है। अमेरिका ने 1945 में हिरोशिमा और नागासाकी पर बम गिराए थे, जिसमें भारी तबाही हुई थी और लोग बड़े पैमाने पर हताहत हुए थे। तो आप देख सकते हैं कि अगर रूस और अमेरिका के बीच में ये परमाणु संधि अगर समाप्त होती है, जिसके बारे में रूस ने पहले ही कह दिया है, तो फिर संसार में परमाणु युद्ध बहुत बड़ा छिड़ सकता है और फिर इस पर रोक लगाने के लिए कोई और चारा नहीं बचेगा। वैसे आपको बताते चलें कि रूस जो है अब इस समय अगर इस वर्तमान समय की परिस्थिति को देखें तो रूस के पास वैसे भी अब कोई चारा बचता नहीं है, क्योंकि परमाणु हथियारों के अलावा उसके पास अब जो उसके पारंपरिक हथियार हैं वो समाप्त हो रहे हैं और ऐसी स्थिति में इस लड़ाई को अगर और लंबा खींचा जाएगा पारंपरिक हथियारों के माध्यम से, तो फिर ये लड़ाई अंतहीन हो सकती है। इसीलिए अब रूस इस लड़ाई को एक निर्णायक मोड़ पर पहुंचाने के लिए परमाणु हथियारों का प्रयोग कर सकता है। लेकिन अभी हमें लग रहा है कि जो समस्या अभी परमाणु हथियारों को का प्रयोग करने में आ रही है वो यही संधि हो सकती है। यही कारण है कि रूस अभी इस संधि का पालन करते हुए अभी यूक्रेन पर परमाणु हमला नहीं कर रहा है, लेकिन यूक्रेन पर वो परमाणु हमला कर सकता है। अमेरिका के साथ उसकी संधि है, यूक्रेन के साथ उसकी कोई ऐसी संधि नहीं है। लेकिन जैसा कि हमने आपको पिछले एपिसोड में भी बताया है कि जब भी रूस के द्वारा परमाणु हमला किया जाएगा तो यूक्रेन के साथ साथ अमेरिका और ब्रिटेन पर भी उसका एक तरह से समानांतर हमला होगा, क्योंकि रूस ये भली भांति जानता है कि जैसे ही वो यूक्रेन पर परमाणु हमला करता है, अमेरिका और ब्रिटेन की तरफ से तुरंत परमाणु बम फायर कर दिए जाएंगे। ऐसी स्थिति में रूस के पास अपने बचाव के लिए कोई और माध्यम बचेगा नहीं। इसीलिए रूस ऐसी भय की स्थिति अमेरिका और ब्रिटेन में पहले ही पैदा कर देना चाहता है, जिसके बाद से परमाणु हथियारों का प्रयोग करने से पहले दो बार जो है ब्रिटेन और अमेरिका सोचें कि क्या यह हमला एक ऐसी आग को भड़काना है जिसका अंत अब दुनिया के अंत के साथ ही सुनिश्चित होगा। तो ये सारी परिस्थितियां हैं दर्शकों, इसलिए आप बिल्कुल ये मत समझें और हम आपको पहले भी ये चेतावनी देते रहे हैं कि ये परिस्थितियां अचानक से निर्मित होंगी, ऐसा नहीं होगा, इसके लिए कोई समय सीमा पहले से निर्धारित नहीं होगी। जैसा कि बहुत सारे दर्शक हमसे पूछते रहते हैं कि हम जो है समय बताएं, भविष्य मालिका में भी जो लिखा गया है और जिस समय को दिया गया था वो समय भी एक तरह से अब निकलता जा रहा है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि जो तय समय दिया गया है उसके आगे निकल जाने से ये घटनाएं घटने की संभावना समाप्त हो गई है।
तो समय आगे बढ़ रहा है, घटनाएं नहीं हो रही हैं। हमने आपको पहले भी एक एपिसोड में बताया कि एक तूफान से पहले की जो शांति होती है वही लगभग अभी परिस्थितियां बनी हैं। जैसे ही शनि मीन राशि में प्रवेश करेगा, परिस्थितियां अचानक से बदलेंगी और संसार में युद्ध के नए मोर्चे भी खुलने आरंभ हो जाएंगे। तो इसीलिए रहिए, अपने आप को सावधान रखिए और अपनों का ध्यान रखिए, देश और समाज का ध्यान रखिए। और इसी के साथ यदि आपको चैनल का कंटेंट भी अच्छा लग रहा है तो हमारा समर्थन और हमारा उत्साहवर्धन करने के लिए इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। लेकिन यदि आपको चैनल का कंटेंट अच्छा नहीं लगता है तो आप अपनी राय जो है हमारे व्हाट्सएप नंबर सात नौ शून्य पाँच चार एक चार नौ छः पाँच पर भेज सकते हैं। हम आपकी सुझावों का स्वागत करते हैं, आलोचनाओं के आधार पर अपने कार्यक्रम को और भी बेहतर करने का प्रयास करेंगे। इसके साथ ही आप जिन विषय वस्तुओं पर कार्यक्रम देखना चाहते हैं उसकी भी सूचना आप हमें दे सकते हैं। तो बने रहें हमारे साथ, देखते रहें समय से पूर्व समय की जानकारी प्राप्त करने के लिए अखंड मंथन। धन्यवाद, नमस्कार।